गुरु गोबिंदो खड़े काके लागो पाए। गुरु गोबिंदो खड़े काके लागो पाए। बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए कबीरा।
जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु हैं मैं नाए। प्रेम गली अति सांकरी, तामे दो न समाए। Sant KABIR DAS पंद्रहवीं सदी के रहस्यवादी कवि थे। उनकी रचनाओं ने भक्ति आंदोलन को गहरे तक प्रभावित किया। वे हिंदी साहित्य के भक्तिकाल की निर्गुण शाखा के ज्ञान मार्गी कवि थे। उनकी रचनाएँ सिखों के आदि ग्रंथ गुरु ग्रंथ में शामिल की गई हैं। सन तेरह सौ अट्ठानवे में ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा को काशी में जन्मे संत कबीर को अपने सच्चे ज्ञान का प्रमाण देने के लिए बावन कसौटियों से गुजरना पड़ा। उनकी रचनाओं ने भक्ति आंदोलन को गहरे स्तर पर प्रभावित किया। वे एक सर्वोच्च ईश्वर में विश्वास रखते थे। उन्होंने समाज में फैली कुरीतियों, कर्मकांड, अंधविश्वास की कड़ी आलोचना की। कबीर एक ऐसी किंवदंती हैं, एक ऐसा मंत्र जिसका उल्लेख किए बिना साहित्य समाज की कोई बहस पूरी नहीं होती। मन के हारे हार है, मन के जीते जीती, कहे कबीर हरि पाइए, मन ही की परतीति। आज mann ke mausam में संत कबीर की ही एक प्रेरक कथा को हमने शामिल किया है। इसका शीर्षक है अहंकार। Sant KABIR DAS जुलाहे थे, कपड़े बुनकर बेचा करते। वे स्वभाव से बड़े शांत, दयालु और विनम्र थे। गुस्सा तो उन्हें कभी आता ही नहीं था। एक बार कुछ लड़कों को शरारत सूझी, वे सब kabir das के पास पहुँचे, ये सोचकर कि देखें इन्हें गुस्सा कैसे नहीं आता। उनमें से एक रईस माता पिता का घमंडी बेटा था। उसने kabir das से पूछा, ये साड़ी कितने की दोगे? कबीर बोले, दस रुपए की। लड़के ने उन्हें चिढ़ाने के लिए उस साड़ी के दो टुकड़े कर दिए। एक टुकड़ा हाथ में लेकर बोला, मुझे पूरी साड़ी नहीं चाहिए, आधी चाहिए, इसका क्या दाम लोगे? संत कबीर ने बड़ी शांति से कहा, पाँच रुपए। लड़के ने उस टुकड़े के भी दो भाग किए और एक का दाम पूछा। कबीर अब भी शांत थे, बोले, ढाई रुपए।
लड़का इसी तरह साड़ी के टुकड़े करता रहा। आखिर में बोला, अब मुझे ये साड़ी नहीं चाहिए क्योंकि ये टुकड़े अब मेरे किसी काम के नहीं। कबीरदास जी ने शांत भाव से कहा, बेटा, अब ये टुकड़े तुम्हारे ही क्या, किसी के भी काम के नहीं रहे। तब लड़के को शर्म आई। वो बोला, मैंने आपका नुकसान किया है, इसलिए मैं आपकी साड़ी का दाम दे देता हूँ। संत कबीर ने कहा, जब तुमने साड़ी ली ही नहीं, तब मैं तुमसे पैसे कैसे ले सकता हूँ? लड़के का घमंड जागा। वो बोला, मैं बहुत धनवान हूँ, तुम गरीब हो, मैं रुपए दे दूँगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर तुम ये घाटा कैसे सहोगे? फिर नुकसान मैंने किया है तो घाटा भी मुझे ही पूरा करना चाहिए। संत कबीर मुस्कुराते हुए कहने लगे, तुम ये घाटा पूरा नहीं कर सकते। सोचो, किसान का कितना श्रम लगा तब कपास पैदा हुई। फिर मेरी पत्नी ने अपनी मेहनत से उस कपास को धुना, सूत काता, फिर मैंने उसे रंगा और बुना। इतनी मेहनत तभी सफल हो सकती थी जब उसे कोई पहनता, उसका उपयोग करता, पर तुमने इसके टुकड़े टुकड़े कर डाले। रुपए से ये घाटा कैसे पूरा होगा बेटा, तुम ही बताओ। कबीरदास की आवाज़ में क्रोध की जगह बेहद दया और सौम्यता थी। लड़का शर्म से पानी पानी हो गया, ग्लानि से भर उठा, उसकी आंखें भर आईं, वो संत कबीर के पैरों पर गिर पड़ा। कबीरदास जी ने बड़े प्यार से उसे उठाकर उसकी पीठ पर हाथ फिराते हुए कहा, बेटा, अगर मैं तुम्हारे रुपए ले लेता तो उससे मेरा काम तो चल जाता, पर तुम्हारी ज़िंदगी का वही हाल होता जो उस साड़ी का हुआ। साड़ी एक गई मैं दूसरी बना दूंगा, पर तुम्हारी ज़िंदगी एक बार अहंकार में नष्ट हो गई तो दूसरी कहाँ से लाओगे तुम? तुम्हारा पश्चाताप ही मेरे लिए बहुत कीमती है। संत कबीरदास के इस नज़रिए ने उस लड़के का जीवन बदल दिया। सच कहा है, मानुष जन्म दुर्लभ है, मिले न बारंबार, तरवर से पत्ता टूट गिरे, बहुरे न लागे डारी। मनुष्य के रूप में जन्म एक दुर्लभ संयोग है जो बार बार घटित नहीं होता। पेड़ से गिरा पत्ता फिर से अपनी डाल से नहीं जुड़ पाता। ये तो हुई मनुष्य योनि में जन्म पाने की सच्चाई, लेकिन कुल खानदान के वैभव के बारे में संत कबीर कहते हैं, क्या मांगू कुछ थिर न रहाई, देखत नैन चला जग जाई। एक लख पूत सवा लख नाती, उस रावण के दीवा न बाती। यदि मनुष्य अपने वंश की बेल को हमेशा के लिए बनाए रखना चाहता है तो ये उसका भ्रम है। एक लाख पुत्र और सवा लाख नातियों के बावजूद लंकापति रावण के वंश में कोई दीप जलाने वाला भी नहीं बचा। मांगना है तो मन का सच्चा सुख मांगो, माला फेरत जुग भया, फिरा न मन का फेर, कर का मन का डार दे, मन का मन का फेर।